Hello friends, welcome to the my channel. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सिक्स चैप्टर जो कि फाइन आर्ट्स की बुक है जो इलेवेंथ क्लास की, उसका सिक्स सिक्स चैप्टर है। और ये चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो है जो आपको चैप्टर में आगे देखने को मिलेंगी और उसके रिगार्डिंग मैं कुछ चीज़ें आपको समझा दूँ ताकि जब हम चैप्टर स्टार्ट करें तो अगर वो वर्ड आए तो आपको समझने में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो इससे पहले हम देख लेते हैं कुछ टेंपल आर्किटेक्चर के बारे में है ये। तो किस तरह से जो नॉर्थ इंडिया का टेंपल था उसके जो आर्किटेक्चर थे उसके हर एक जो हिस्से थे उन्हें क्या कह, कहते हैं, तो पहले हम ये देख लेते हैं। ये आप टेंपल एक देख रहे हैं, इसमें जो सबसे ऊपर वाला हिस्सा है, जो ये वाला हिस्सा है उसको हम कलश कहते हैं, ठीक है। और उसके बाद जो एक सर्कुलर सा बना हुआ है, सर्कुलर सी जो चीज़ बनी हुई है, I am really sorry, ये कुछ दिक्कत होगी, ओके। ये जो सर्कुलर सा बना हुआ है इसमें, इसको हम कहते हैं अमलक, राइट, इसको हम अमलक कहते हैं। और उसके बाद ये जो नीचे का आप देख रहे हैं इसको हम शिखरा कहते हैं। और इसके नीचे का जो ये पार्ट है इसको हम कहते हैं, ये जो चीज़ है ये अमल, ये जो एक मिनट, ये जो चीज़ है इसको हम शिखर कहते हैं। उसके नीचे ये जो चीज़ आपको दिख रही है इसको हम उरु शिखरा कहते हैं। और इसके नीचे ये चीज़ जो आपको दिख रही है ये अंतराल कहते हैं इसको। और ये जो आपको सेकंड जो शिखर दिख रहा है इसको हम महामंडपा कहते हैं। और इसके नीचे ये जो चीज़ दिख रही है इसको मंडपा कहते हैं। और इसके नीचे ये जो चीज़ दिख रही है आपको इसको अर्धमंडपा कहते हैं। और उसके नीचे ये जो आपको एक हॉल सा दिख रहा है इसको प्रदक्षिणा पथा कहते हैं। और इस जी, जिस चीज़ पे जो मेन एक है जिस पे ये पूरा मंदिर बना हुआ है इसको हम जगती कहते हैं, जिसको इंग्लिश में हम कह सकते हैं रेज्ड प्लेटफॉर्म, राइट। और इसके नीचे जो चीज़ है, वन मिनट, इसके नीचे जो ये चीज़ बनी हुई है इसको हम अधिष्ठाना कहते हैं, राइट। और ये जो पीछे आपको दिख रहा है ये गर्भगृह जहाँ जहाँ पे मेन डीटी को बिठाया जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ एक गर्भगृह बन गई। तो ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ है ये आपको आपके लिए जानना ज़रूरी था, तो ये मैंने आपको बता दिया है, राइट। और इसमें भी आप वही देख सकते हैं कि एक नॉर्थ इंडिया में एक बेस प्लेटफॉर्म बना है, ये एंट्रेंस ये एंट्रेंस है, ये मंडपा जिसको हॉल कहते हैं, ये महामंडपा जिसको ग्रेट हॉल कहते हैं, और इसको वेस्टिबुल कहते हैं जिसको अंतराल कहते हैं, ये अमलक है, इसके ऊपर शिखर है, और ये जो है ये गर्भगृह है, ठीक है, इनर सेक्टम जिसको बोलते हैं, और ये सेकेंडरी टावर है। तो आई एम श्योर कि आपको कुछ चीज़ें जो हैं वो क्लियर हो चुकी होंगी, ठीक है। तो अब हम बढ़ते हैं चैप्टर की ओर।
ठीक है, तब हम आगे बढ़ते हैं चैप्टर की ओर। चैप्टर का नाम है टेम्पल आर्किटेक्चर एंड स्कल्पचर। ठीक है, तो चलिए हम चैप्टर स्टार्ट करते हैं। अगर हम देखें तो जो मिडिवल और एंशियंट टाइम से जो चीज़ें जो रिमेन सर्वाइव होती आ रही हैं, वो ज़्यादातर आपको रिलीजियस मिलेंगी, राइट? रिलीजियस मिलेंगी। और इसका मतलब ये नहीं है कि लोग डोमेस्टिक जगहों पर जहाँ पे वो रहते थे वहाँ पे कोई डेकोरेशन वगैरह नहीं करते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। क्योंकि जो वो अपने हाउस में जो वो डेकोरेशन करते थे वो ज़्यादातर क्ले और वुड्स की होती थी, राइट? क्ले और वुड्स की होती थी, इसलिए क्ले और वुड्स की जो बनी चीज़ें होती थी वो ज़्यादातर डिस्ट्रॉय हो जाती थी, तो उनका ऐसा कोई रिमेंस नहीं मिला है। और हम आगे इसमें देखेंगे बुद्धिस्ट और जैन्स के कुछ टेम्पल्स भी देखेंगे और इसका जो कुछ ऐसी चीज़ें देखेंगे जो कि रिलीजियस श्राइन से रिलेटेड होंगी और जो कुछ लोकल कल्ट्स और विलेजेस और फॉरेस्ट एरियाज में जो चीज़ें एज ए रिलीजियस तौर पे बनाई जाती थी वो चीज़ें हम इसमें देखेंगे। ठीक है, तो ये पैराग्राफ जो मैंने अभी बताया मोस्टली इसी से रिलेटेड है, राइट। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब हम देखेंगे अबाउट अर्ली टेम्पल, राइट। अब अर्ली टेम्पल का जो कंस्ट्रक्शंस है वो स्तूपा के फॉर्म में होगा, ठीक है, जहाँ की हमें पता लगता है स्तूपा जो कि बुद्धिस्ट और जैन्स के टाइम में बनता था वो अभी तक कंटिन्यू है। और जो ब्राह्मणिकल टेम्पल्स होते थे उनकी इमेजेस जो थी वो गॉड्स गॉड्स के इमेजेस से स्टार्ट होती थी, ठीक है। वहाँ पे गॉड्स की जो कुछ इमेजेस थी वो भी कंस्ट्रक्ट होती थी। और ज़्यादातर अगर हम देखें तो टेम्पल्स जो थे वो गॉड की इमेजेस से ही डेकोरेट किए जाते थे, ठीक है। इसमें हमें और कोई चीज़ नहीं मिलती है, गॉड की इमेजेस से ही वहाँ पे डेकोरेट किया जाता था। एक मिथ जो है कि पुराण में मेंशन है जिसमें ये बताया गया है कि जो नैरेटिव रिप्रेजेंटेशन है वो पार्ट था ब्राह्मणिकल रिलीजन का, बट ऐसा नहीं है। हम अगर हर टेम्पल में देखें तो जो प्रिंसिपल इमेज होती थी वो गॉड्स की ही होती थी, ठीक है। अगर हम किसी भी टेम्पल में जाते हैं तो जो मेन गॉड होता है उसी की इमेज हमें देखने को मिलती है, राइट। अब जो श्राइन्स होते थे टेम्पल्स में उसको तीन भागों में बांटा गया है। पहला है संधारा टाइप जिसको हम विदाउट परिदक्षिणा पथा बोलते हैं, और तीसरा है निरंधरा टाइप जिसको हम विद प्रदक्षिणा पथा बोलते हैं, और एक सर्व तोभद्रा है जिसको हम ऑल साइड से भी कंसर्न कंसर्न कर सकते हैं, राइट, कंसीडर कर सकते हैं। और कुछ जो इंपॉर्टेंट टेम्पल साइट्स हमें मिली हैं वो मिली हैं जैसे देवगढ़ उत्तर प्रदेश में, और ईरान, नाचाकुथारा, उदयगिरी, और जो कि विदिशा के नियर है मध्य प्रदेश में। और ये टेम्पल के जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ही सिंपल है और वरांदा है, हॉल है, और आपको श्राइन्स रेयर मिलेंगे, लेकिन आपको वहाँ पे सब कुछ एक बहुत ही बेसिक फॉर्म में मिल जाएगा, राइट। तो ये चीज़ें हैं आपको थोड़ा याद रख लेनी है।
नेक्स्ट देखते हैं कि बेसिक जो फॉर्म्स हैं हिंदू टेंपल के वो क्या क्या है। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया है पहले ही, जो मैंने आपको टेम्पल्स का एक पिक्चर दिखाया था उसमें कुछ चीज़ें जो मैंने बताई हैं वो इस पैराग्राफ में लिखी हुई हैं, उसको मैं एक बार रीड कर देती हूँ। I am I am very sure कि आप इजीली समझ जाएंगे, लेकिन फिर भी अगर आपको किसी चीज़ में क्वेश्चन uh, है तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, I will try to solve, right. The basic form of Hindu temple comprises following: sanctum, sanctum जिसको हम गर्भगृह बोलते हैं, वॉम्ब हाउस, जहाँ पे मेन डीटी को बिठाया जाता है, जैसा कि मैंने आपको पिछले जो टेम्पल की जो इमेज थी उसमें मैंने दिखाई। और एक small small cubicle with single entrance grew into the larger chamber in time. और Garbhagriha is the made of house the main icon which is itself the focus of ritual attention. जैसे कि मैंने आपको पहले जो टेम्पल दिखाया था, मैंने बोला था कि आप यहाँ पे अच्छे से समझ लीजिए ताकि जो आगे हम पढ़ेंगे चैप्टर तो वहाँ पे जो कुछ लिखा होगा उसको समझना इजी होगा। तो यहाँ पे आपको लग रहा होगा कि आप बहुत ईजिली इन चीज़ों को समझ पा रहे होंगे, right. The entrance to the temple with may be portico and colonnaded hall and incorporate space for large um, number of worshippers and known as a mandapa. अब ये यहाँ पे एक चीज़ आप देख रहे होंगे कि पोर्टिको और कॉलोनेडेड हॉल, इसमें आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा कि एक्चुअली किस तरह का हॉल है, तो मैं उसकी आपको एक इमेज दिखा दे रही हूँ। जस्ट वेट वन मिनट, एक मिनट एक minute. I am really sorry, वो इमेज uh, मुझे मिल नहीं रही है, मैं आपको किसी और वीडियो में बता दूंगी, ठीक है। तो आप गूगल पे सर्च कर लेना। uh, मैं आपको यहीं पे बता दे रही हूँ, uh, कुछ इस तरह से बना होता है, इस तरह से कुछ। तो ये इस तरह का एक पिलर्स होते हैं और इस तरह का कुछ एक हॉल टाइप होता है जहाँ पे एंट्रेंस होती है। तो इस इसको जो है एक पोर्टिकोस या फिर इस तरह से प्रोनाउंस किया जाता है, ठीक है। अ, अ, कुछ पोर्टिको या फिर कॉलोनेडेड टाइप, राइट, ऐसी कुछ चीज़ होती है। और फ्री स्टैंडिंग टेम्पल्स होते हैं, tend to have mountain like spires and can take the shape of carving shikhara in north and pyramidal tower, ये सब मैंने सब कुछ बता दिया है, आप एक बार इसको रीड कर लेना, ये सब इसी से रिलेटेड है। और जो मेन एक चीज़ है नगरा, जो कि नॉर्थ में परफॉर्म होता था ये आर्ट, और जो द्रविड़ा है ये साउथ में परफॉर्म होता था, और जो सेंट्रल इंडिया में कौन से आर्किटेक्चर यूज होते थे, that is called Vesara style, Vesara style you can say, ठीक है। तो ये चीज़ आप एक बार पढ़ लीजिएगा, इसमें ही सब जो मैंने आपको पीछे बताया हुआ है सब वही है, राइट। स्कल्पचर और इकोनोग्राफी और ऑर्नामेंटेशन, राइट, ये हम देखते हैं। Study of image of deities fall within a branch of art. एक जो हम डेटीज की इमेज को स्टडी करते हैं वो एक आर्ट फॉर्म में ही, हिस्ट्री के आर्ट फॉर्म में ही बताया जाता है, लेकिन जो स्टडी है, स्टडी की जाती है जो इमेज ऑफ डेटीज, उसको हम इकोनोग्राफी कहते हैं। ये चीज़ आपको याद रखना, it could be asked, so you should remember this, right? Iconography, which is a, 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 a study of images of deity and fall within the branch of history, right? Which consists of identification of images based, uh, based on certain symbols and mythological associated with them. इससे हमें पता चलता है कि इस, अगर कोई भी इमेज है तो उसके सिंबल से हमें पता चलता है स्टडी करके कि इसके पीछे माइथोलॉजिकल चीज़ें क्या-क्या एसोसिएटेड है, और ये सब स्टोरीज हमें वहीं से पता चलती हैं। And very often, while the fundamental myth meaning of the deity, uh, may, uh, may remain the same for centuries. ऐसा बहुत देखा जाता है कि वाइल जो एक फंडामेंटल मिथ है जो, जो कि जो डीटी का मीनिंग है, है ना, वो सेम होता है हर सेंचुरी में, लेकिन ऐसा नहीं है कि हर जगहों पर कुछ अलग-अलग चीज़ें, उसका सोशल या पॉलिटिकल जियोग्राफिकल कंटेंट जो है वो, वो डिफरेंट देखा गया है, ठीक है। Spot can be responsive to इस local and immediate local social political, इन सब बेसिस पे जगह जगह पे हर एक चीज़ डिफरेंट देखी गई है। Every region and every period uh, of its own distinct style of images with regional variations uh, in iconography. Iconography से हमें पता चला है कि जो हर रीजन और पीरियड में हमें जो इमेजेस देखी गई हैं वो काफ़ी डिफरेंट स्टाइल की देखी गई हैं, राइट। ये uh, जो कहा जाता था कि सेम थी हर सेंचुरी में, ये एक बहुत ही फंडामेंटल मिथ है जो कि लोगों के uh, दिमाग में डाला गया है। तो टेम्पल जो होता था वो कवर होता था एक इलेबोरेट स्कल्पचर से, ऑर्नामेंट से, जो कि एक फंडामेंटल पार्ट बनाता है कॉन्सेप्शन का, राइट। प्लेसमेंट जो होती थी इमेजेस की वो भी बहुत ही केयरफुली प्लान की जाती थी। और रिवर गॉडेस की हमें जो गंगा जमुना जो कि हमारे देश में इनको एज अ गॉडेस पूजा जाता है, तो इनकी जो भी इमेजेस थी ना वो भी एंट्रेंस के जो एंट्रेंस पे होती थी, जो गर्भगृह का एंट्रेंस होता था नगरा टेंपल में, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगी, राइट। और अगर हम देखें साउथ में तो द्वारपाल जो आपके एंट्रेंस पे मिलेंगे, टेंपल के एंट्रेंस पे द्वारपाल जैसे कि डोर कीपर जो कि यूजुअली आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएँगे। ठीक है, और गोपुरम्स ऑफ द्रविड़ा टेंपल पर आपको जो द्वारपाल मिल जाएँगे। सिमिलरली देखा जाए तो एक एरोटिक इमेजेस जो कि खजुराहो टेंपल में आपको देखने को मिलेंगी, और नवग्रह, नाइन स्पीशियस प्लैनेट्स, यक्षा, ये भी यक्ष यक्षिणी की मूर्तियाँ भी आपको एंट्रेंस पे मिल जाएँगी। ऐसा माना जाता है कि जो यक्ष और यक्षन, यक्षिन, यक्षनास की मूर्तिज़ है वो जो टेम्पल्स के अंदर जो भी खजाना है उसकी सेफ्टी करने के लिए यहाँ पे खड़ी की गई हैं। तो ऐसा कुछ कॉन्सेप्शन है। वेरियस फॉर्म अगर हम देखें, aspects of main divinity are found on the outer wall of sanctum, right, ये सब चीज़ें वहाँ पे पाई जाती हैं। और डीटीज की जो डायरेक्शन होती है, Ashta Dikpalas face the eight key direction on the outer wall. Ashta Dikpala का जो फेस है वो एट कीज की डायरेक्शन में होती थी, और आउटर वॉल होती थी जो सेक्टम की wall of temple, right. Subsidiary shrines around the main temple, जैसे कि मैंने दिखाया था कि बीच में एक मेन सेक्टम होता था और उसके आसपास मंडपा, महा, महामंडपा, तो ये सब चीज़ें सब्सिडरी श्राइन्स के रूप में होती थी। और ऐसा माना जाता है कि ये टेंपल की फैमिली को डेडिकेटेड होती थी, राइट। मेन डीटी की जो फैमिली है वो इन सब छोटे-छोटे सब्सिडरी श्राइन्स में रहती थी। और फाइनली अगर हम देखें तो जो एलिमेंट्स है ऑर्नामेंटेशंस का, जैसे कि गवाक्षा, व्याला, यली, कल, कल्पा, लता, अमलका, कलशा एक्सेट्रा, ये भी एक बहुत ही अलग तरीके से यहाँ पे मंदिर की जगहों में यूज़ की जाती थी, राइट। हम देखते हैं द नगरा और नॉर्थ इंडियन टेंपल स्टाइल। जैसा कि मैंने आपको इजीली इजीली आई थिंक आपको कोई भी परेशानी नहीं होनी चाहिए समझने में कि नगर स्टाइल का जो टेंपल है, सबसे पहले तो वहाँ पे जगती यूज़ होती थी, ठीक है, जगती, और वहाँ पे ये जो ए, एक ऐसा स्ट्रक्चर बना बना होता था वो अमला का होता था, उस पर जो एक ऐसा स्ट्रक्चर बना होता था वो शिखरा होता था, राइट। और फिर ये जो होता था एक बड़ा सा हॉल, और जो एक श्राइन होती थी वो जो मेन डीटी होती थी वो गर्भगृह में सिचुएटेड होती थी, और उनके एंट्रेंस पे जो गंगा जमुना की मूर्तियाँ बनी होती थी, राइट। तो ये जो ये जो कुछ बेसिक चीज़ है ये आपको याद रखनी पड़ेंगी। तो चलो हम पढ़ लेते हैं। Style of temple architecture that become a popular in northern India known as a Nagara. In North India, it is common for an entire temple to build on the stone platform with its steps leading to it, leading up to it. जैसा कि मैंने बताया था, स्टोन प्लेटफॉर्म एक प्लेटफॉर्म होता था, ठीक है, जगती, जो कि स्टोन का बना होता था। फर्दर देखें तो साउथ इंडिया में ऐसा कुछ नहीं था, वहाँ पे कोई जगती वगैरह नहीं थी। यूजुअली अगर हम देखें unlike the South India does not usually have elaborate boundary walls और गेटवेज वगैरह वहाँ पे ऐसा नहीं कुछ होता था। वाइल द अर्लीस्ट टेंपल अगर हम देख, देखें तो वहाँ पे वन टावर होता था और शिखरा होता था और आ, लेकिन लेटर्स अगर हम टेंपल में देखें तो वहाँ पे काफ़ी सारे टावर्स और शिखरास पाए गए हैं। तो गर्भगृह जो था एक ऑलवेज डायरेक्टली एक टॉलेस्ट टावर होता था, ठीक है, उसका टावर जो टॉलेट टॉलेस्ट होता था, जो मेन गर्भगृह होता था। There are the shape of shikhara, ठीक है, ठीक है, और शिखरा शिखरा का जो शेप होता था वो काफ़ी अच्छा होता था। And there are different names of various parts of temple in different parts. अगर हम देखें तो टेंपल का जो एक एक पार्ट है वो उसका जो मीनिंग है वो मतलब उसको बुलाते हैं किस नाम से, वो वेरी करता था स्टेट टू स्टेट, राइट। तो अगर हम देखें तो most common name of for simple shikhara which is square at base and whose wall curve in slope inwards and point to top it called Latina and Rekha Prasad of shikhara. ये मैं दिखाती हूँ आपको, ये आप देखिए, इसको लेटिना एंड शिखरा बोलते हैं ये, ठीक है, ये शायद आ, बोलते हैं, ठीक है, रेखा प्रसाद टाइप ऑफ शिखरा। और second major type of architecture form Nagara, जिसको फमसाना बोलते हैं। फमसाना बिल्डिंग ऐसी होती है कि जैसे ब्रॉडर और शॉर्टर देन लेटिना वन। ये जो लेटिना वन है इससे कुछ ब्रॉडर होती थी और शॉर्टर भी होती थी, राइट। तो वो हम आगे देखेंगे। और the roof are composed of several slabs that gently rise to the single point. ये एक ऐसे कुछ बना हो, बना होता था, ये सॉरी सॉरी ऐसे करके और ऐसे कुछ स्ट्रक्चर होता था इसका, राइट। और Later on, the Latina building grew complex and instead of appearing the single tall tower, uh, अगर हम आगे चलकर देखें तो जो लेटिना की जो बिल्डिंग्स थी वो कुछ कॉम्प्लेक्स तरीके से ग्रो होती थी। अगर हम देखें सिंगल टॉल टावर होता था तो temple began to support many small towers. तो टेंपल का आगे चलकर क्या हुआ कि पहले सिर्फ एक ही टावर होता था, लेकिन आगे चलकर उन्होंने कुछ स्ट्रक्चर चेंज करा और जो कुछ अलग अलग स्मॉल टावर्स थे वो बनाने शुरू कर दिए, right. Which were clustered together like rising mountain peaks and tallest one being the centre. जैसे माउंटेन माउंटेन पीक्स होते हैं जो सबसे टॉलेस्ट होता है वो बीच में होता है and the some small towers are around them, तो ऐसा कुछ होता था, right. Third means sub type of Nagara building is what is generally called Vallabhi type. और जो uh, नगरा बिल्डिंग की थर्ड टाइप है जिसको हम वल्लभी टाइप बोलते हैं, और ये रेक्टेंगल बिल्डिंग होती थी। इसका रूफ जो है वो राइज होता था वॉल्टेड चैम्बर चैम्बर में, और इसका जो एज होता था वो वॉल्टेड चैम्बर में राइज होता था, लाइक bamboo और wooden wagon that would have been drawn by bullocks and ancient time. और अगर हम देखें तो इसको हम यूजुअली वेगन वॉल्टेड बिल्डिंग भी कहते हैं। ये किस तरह की होती थी मैं आगे आपको दिखाऊंगी। And mention about the form of temple is influenced by the ancient building form that were already in existence before fifteen century. Vallabhi type building जो है वन ऑफ देम है। और uh, अगर हम देखें तो ये आपको एक देवगढ़ का जो है बिल्डिंग ये आप देख सकते हैं, ठीक है। और ये आप दशावतार की कुछ मूर्तियाँ देख सकते हैं, ठीक है। और around plan many Buddhist rock cut chaitya caves वहाँ पे बनी हो, हो, होती थी। और you will notice that they were shape long as hall which end to the cart back. कुछ बड़े बड़े हॉल्स होते थे और उनके बैक पे कुछ कार्व्ड बने होती थी, जो स्टाइल होती थी कुछ कार्व्ड होती थी। और इन साइड में अगर हम देखें तो रूफ का जो पोर्शन होता था like wagon vaulted roof type होता था, राइट। तो अभी तक हम यहीं के यहीं तक अपनी वीडियो रखते हैं। और इसका ये चैप्टर जो कि काफ़ी लंबा है तो इसको हम पार्ट्स में डिवाइड करके बहुत अच्छे तरीके से पढ़ेंगे। तो ये वीडियो यहीं तक है, ठीक है। अगर आपको पसंद आई हो तो please like share and subscribe. और अगर कोई शिकायतें हैं, कोई मसला है तो प्लीज़ आप कमेंट बॉक्स में बताएं, हम उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। So till then okay, take care, bye bye and thank you so much.